हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। और एक उम्मीद के साथ ये क्लास शुरू करते हैं और हमारी भी आपसे उम्मीद है कि आप क्लास को पूरा देखेंगे, अच्छे से मेहनत से पढ़ेंगे। वीडियो नंबर 78, Square root. पिछली वीडियो में आपने स्क्वायर पढ़ा था यानी वर्ग। वर्ग क्या होता है इसके बारे में पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, आपने अच्छे से देखा था, समझा था। जैसे किसी भी नंबर को अगर दो बार आपस में उसी से गुणा कर देते हैं तो जो संख्या बनती है वो उस संख्या का वर्ग कहलाती है, है ना? देखा था आपने। ये न्यू बैच 1 दिसंबर से आ रहा है। अगर आप पढ़ाई को लेकर सीरियस हैं, कम समय में सीखना चाहते हैं तो इसको ध्यान दीजिएगा, बैच को ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ नंबर दिया गया है, नीचे भी नंबर चल रहा है। ये पूरी कहानी आपको मिल जाएगी PVR study ऐप में। ऐप स्टोर या प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और शुरू करें आज ही। स्क्वायर पिछली वीडियो में देखा था क्या था। जैसे मान लीजिए मैंने 3 को अगर दो बार गुणा किया तो बराबर क्या आता है, 9 आता है। हम कह सकते हैं कि 3 का स्क्वायर क्या है, 9 है, ठीक है। 7 का 7 में मल्टीपल किया आया 49, तो मैं ये आपको बता सकता हूं कि 7 का स्क्वायर 49 है, यानी 7 का वर्ग 49 है। समझ में आया? कोई संख्या को उसी संख्या से गुणा कर दे तो जो एक नई संख्या बनती है वो दी गई उस संख्या का वर्ग होती है। समझ रहे हो? लेकिन आज वर्ग नहीं पढ़ेंगे, वर्गमूल पढ़ेंगे, Square root पढ़ेंगे। यानी कहने का मतलब ये चीज हमें पता होगा, हमें ये चीज निकालना होगा। समझ रहे हो ना? हम्म, जैसे अभी मान लीजिए मैंने लिख दिया छह सौ चौरासी, छह सौ चौरासी। अब आपको बताना है ये किसका वर्गमूल है, ये किस संख्या का वर्गमूल है, या फिर हम कहें इसका वर्गमूल ज्ञात कीजिए। जैसे मैंने लिखा 49, अब आपको बताना है ये किस संख्या का वर्गमूल है। वर्गमूल है नहीं, ये किस संख्या का वर्ग है, सॉरी हाँ, ये किस संख्या का वर्ग है, ठीक है, ये किस संख्या का वर्ग है, बात समझ रहे हो? ये चीज आपको निकालना है। बताऊं मैं कैसे क्या? देखो आपको पता है कि 7 स्क्वायर क्या आता है 49, यानी 7 का स्क्वायर क्या है 49 है, यानी 49 का वर्गमूल 7 है। उसी तरीके से आपको ये बताना है कि 6084 किस संख्या का वर्ग है, ठीक है। इसी के बारे में बात करेंगे या फिर इसका वर्गमूल की बात करेंगे। आइए शुरू से देखते हैं बिल्कुल छोटी छोटी संख्याओं के बारे में। इसको करने का दो तरीका होता है, एक होता है गुणनखंड विधि और एक होता है भाग विधि। गुणनखंड विधि से साथियों सारी संख्याओं का नहीं निकाला जा सकता है। ऐसी संख्याएं जो पूर्ण वर्ग होती हैं यानी परफेक्ट स्क्वायर नंबर, उनका गुणनफल विधि से सॉरी गुणनखंड विधि से आसानी से निकाला जा सकता है वर्गमूल। और ऐसी संख्याएं जो पूर्ण वर्ग यानी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होती है उनका पॉसिबल नहीं होता, थोड़ा सा महंगा होता, मुश्किल होता है, ठीक है।
अब ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर क्या होती है उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। जैसे देखिए मैंने संख्या लिख दिया छत्तीस, छत्तीस का अगर मैं वर्गमूल कर दूं तो बराबर आ जाता है छह, ये आप जानते हो कि नहीं? आ, अगर ब्रैकेट में बात करूं कि छह का स्क्वायर क्या होता है, छत्तीस, क्या होता है छत्तीस, ठीक है। यहाँ पे समझना, छत्तीस क्या है, एक पूर्ण वर्ग संख्या है। अगर मैंने लिख दिया फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का वर्गमूल सात आता है, ठीक है। ये क्या है, एक पूर्ण वर्ग संख्या है। एक चीज ध्यान रखना, छह और सात, यानी छत्तीस का वर्गमूल छह, उनचास का सात। अब बताओ भाई साहब, छह और सात सीरियल से है ना। अगला अगर मैं बात करूं चौसठ, चौसठ का वर्गमूल आठ, छह सात आठ सीरियल से आ रहा है, लेकिन इनके बीच में जो संख्याएं हैं जैसे छत्तीस के बाद सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, अड़तालीस तक, उनका क्या होगा? हाँ? अगर मैं आपसे बोलूं, क्या आपने सोचा कभी कि भाई साहब ये बताओ कि फोर्टी सेवन नहीं फोर्टी टू का वर्गमूल क्या होगा, जरा सोचो। हम्म, थर्टी सिक्स और फोर्टी नाइन है, इनका छह और सात है, इसका मतलब ये है कि ये छत्तीस और उनचास के बीच में है ये संख्या बयालीस है, यानी इसका वर्गमूल सिक्स पॉइंट समथिंग कुछ भी होगा, जो कुछ भी दशमलव में होगा, छह से ज्यादा होगा, सात से कम होगा। क्यों? क्योंकि बयालीस उनचास से कम है, छत्तीस से ज्यादा है। बात समझ में आ रही ना? तो ऐसी संख्याओं का जो वर्गमूल होगा वो भाग विधि से होता है, कभी भी गुणनखंड विधि से नहीं निकलता है। गुणनखंड विधि से सिर्फ इनका निकलता है, जिनका आप देख रहे हो सीधा सीधा, ठीक है। तो फिलहाल आज की वीडियो में गुणनखंड विधि से ही बात करूंगा, भाग विधि की बात नहीं करूंगा। आइए <clears throat> कैसे करते हैं जरा इधर एक लुक देखना। सबसे पहले ऐसे एक बड़ी सी लाइन खींचते हैं पूरी इज्जत के साथ, अच्छे से सुंदर सी। उसके ऊपर उस दी गई संख्या को ऐसे लिखते हैं। अब इसके करते हैं क्या, गुणनखंड। क्या करते हैं, गुणनखंड, वो भी अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। आ, कैसे करते हैं देखिए, ध्यान से देखिए। देखो वीडियो को पूरा देखना, कमेंट नहीं देख रहा हूं, सिर्फ सीरियस पढ़ने वालों के लिए है। कमेंट के चक्कर में पढ़ोगे जिंदगी कमेंट बन जाएगी बेटा, ठीक है। सब तुम्हारे ऊपर कमेंट करेंगे, पढ़ाई पे ध्यान दो। चलो <clears throat> सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड में एक काम करते हैं कि छोटी से छोटी संख्या से इसको डिवाइड करते हैं, एकदम छोटी संख्या से। तो आपको पता है कि दो से डिवाइड कर सकते हैं। दो से अगर हम छत्तीस को भाग करेंगे तो अठारह भाग फल आएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा? ये आप जानते हो, ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। दो से अगर अठारह को भाग करोगे नौ आएगा। अब नौ को दो से भाग करूंगा तो पूरी तरह से विभाजित नहीं होगा, इसलिए हम नौ को दो से भाग नहीं करेंगे क्योंकि फुली डिवाइड नहीं है। थ्री से करेंगे थ्री आएगा, फिर थ्री से डिवाइड करेंगे, बात खत्म, खलास। अब क्या करेंगे यहाँ पे समझना, हम क्या कर रहे हैं अभी, अभी हम क्या कर रहे हैं भाई, जो तुम देख रहे हो, देखो ये हम कर रहे हैं छत्तीस का वर्गमूल। अब इतना करने के बाद क्या करेंगे, नीचे ऐसे छोटू सा लिख लो, इन चीजों को इग्नोर कर लो भाई, इनका काम खत्म है आज के लिए, इनको यहीं साइड में रख लो। अब इन्हीं को देखो, यही आपके सब कुछ है, हा? उसके बाद यहाँ एक लाइन खींचते हैं, यहाँ जितनी बार ये जिससे जिससे डिवाइड हुआ, जैसे दो, दो, तीन और तीन, इनके बनाएंगे दो दो के पेयर। क्या बनाएंगे मेरे भाई, दो दो के पेयर बनाएंगे, ठीक है। एक दो और एक तीन, यानी फाइनल में क्या निकलेगा, एक दो निकलेगा, एक तीन निकलेगा, इनका गुणा करोगे फाइनल में आएगा छह। तो ये था आपका छत्तीस का वर्गमूल निकालने का तरीका। समझ में आया?
बताओ ना, आया ना पक्का? कोई डाउट, कोई दिक्कत किसी को नहीं ना? देखो वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाता है, तुम भागने लगते हो, तुम्हें हजम नहीं होता, अपच होने लगती है। सुधारो इस आदत को, साठ वीडियो में सब कुछ नहीं हो सकता है। छत्तीस के बाद मैं बात करूं एक सौ इक्कीस की। देखो भाई साहब एकदम प्यार से समझना है, इन तीनों को मैं बताऊंगा, चार सौ को भी, एक सौ इक्कीस को भी। आइए मैंने ले लिया एक सौ इक्कीस, इधर साइड में लिख दूं, सुंदर लगेगा ये नंबर, अच्छा लगेगा थोड़ा, एक सौ इक्कीस। अब क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप ये है कि इसका हम करेंगे अभाज्य गुणनखंड, वन टू वन, छोटी से छोटी संख्या से इसको डिवाइड करिए। अगर आपको छोटी छोटी चीजें पता है, पिछली क्लास में अगर आपने स्क्वायर याद किया होगा तो आपको फटाक दे उत्तर मालूम हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब देखो तरीका ये है कि इसको तुम दो से ट्राई करो भाग करके, तीन से करो, चार से करो, पांच से करो, छह सात आठ नौ सबसे करो, नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आपको विभाज्यता नियम नहीं आता है। मैंने आपको पढ़ाया है प्यारे साथी डिविजिबिलिटी रूल, ये संख्या है वन टू वन। देखो दो से कोई भी संख्या डिवाइड होती है उसकी कंडीशन क्या है कि दी गई संख्या का लास्ट का अंक जीरो दो चार छह आठ होना चाहिए, तब दो से डिवाइड होती है। इसका मतलब ये दो से डिवाइड होगी नहीं, दो वाला बात खलास। तीन से कोई संख्या तब डिवाइड होती है जब उनके अंकों का योगफल तीन से डिवाइड हो। इनके अंकों का योगफल जोड़ लीजिए, दो एक तीन एक चार होगा, चार कभी भी तीन से नहीं कटेगा, सो ये तीन से भी डिवाइड नहीं होगी। चार से कोई संख्या कब डिवाइड होती है? चार से जब डिवाइड होती है जब उनकी दी गई संख्या के लास्ट के दो अंक इकाई दहाई से मिलकर बनने वाली संख्या चार से डिवाइड हो, यानी इक्कीस इक्कीस चार से डिवाइड नहीं होगी, सो ये चार से भी डिवाइड नहीं होगी। पांच से डिवाइड कब होती है? जब दी गई संख्या का लास्ट का अंक जीरो या पांच हो तब पांच से डिवाइड होती है, इसका मतलब ये पांच से भी डिवाइड नहीं होगी। भाई साहब क्या हो रहा है, आपको विभाज्यता नियम आना चाहिए। नहीं आता है तो कमेंट करना, मैं वीडियो दे दूंगा, क्योंकि इसके पहले मैं विभाज्यता नियम इस सीरीज में पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, अब मैं सीधा सीधा अपने पॉइंट पे चलूंगा, ये राम कथा नहीं पढ़ाने वाला। ये तुम्हारा काम है कि तुम पढ़े होते अब तक, नहीं पढ़े हो तो मुझे कमेंट में बताना कि मुझे विभाज्यता नियम नहीं आता है, मैं आपको सिखा दूंगा। मुझे अभाज्य गुणनखंड करना नहीं आता, मैं उसका वीडियो दे दूंगा। इसी सीरीज में है, अगर प्लेलिस्ट में देखोगे शुरू से देख रहे हो स्टेप बाय स्टेप तो आपको मिल जाएगा। अगर आप डायरेक्ट सेवेंटी एट पे आके गिर पड़े हो, क्योंकि वीडियो नंबर सेवेंटी एट है ना ये, तब आपको तकलीफ हो रही होगी। ठीक है, तो मैं बताऊं ये केवल ग्यारह से कटेगा, उसके पहले आप ट्राई कर लो सबसे, ये नहीं डिवाइड होगा। ठीक है, उसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये है कि आपको विभाज्यता नियम मारो गोली भाई साहब, इनको देखो कि एक सौ इक्कीस जो है ग्यारह का स्क्वायर है, है ना, तो ग्यारह से डिवाइड होगा तो यहाँ पे ग्यारह आएगा, फिर को ग्यारह से ग्यारह से डिवाइड करोगे तो ये एक आ जाएगा, बात खत्म, पैसा हजम। यहाँ पे लिखोगे ऐसे वन टू वन एंड ये इनको ऐसे सुंदर सा लिख लो इलेवन इंटू इलेवन, भाई साहब दो दो का जोड़ा बन जाएगा, जोड़ा बनने के बाद जान ही रहे हो क्या होता है, बस एक नया प्रोडक्ट निकल जाता है, बन गया। क्या है आंसर? बात समझ में आई ना? कितना आसान था ना, बहुत सुंदर था ना, एकदम आसान था ना, हम्म बहुत आसान था। इसी तरीके से आ जाओ दूसरा वाला, अगला वाले में आ जाओ। क्या है ये?
ये है चार सौ। चार सौ का क्या करना है? गुणनखंड विधि से वर्गमूल करना है। क्या करना है प्यारे? गुणनखंड विधि से वर्गमूल करना है। आओ चलो, क्या है ये चार सौ है, दो से डिवाइड करो। सबसे पहले दो से ही स्टार्ट करोगे, आपको पता है कि चार सौ है तो दो से डिवाइड हो ही जाएगा, सब लोग जानते हो। फिर दो से डिवाइड करो, फिर दो से डिवाइड करो, भाग देते चले जाओ फटाफट। अब देखो पच्चीस दो से डिवाइड नहीं होगा, चाहे जितना कोशिश कर लो, पाँच से होगा। डिवाइड होने का मतलब पूरी तरह हो जाए, जीरो शेषफल आ जाए, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ मुझे आंसर निकालना है। संख्या थी फोर हंड्रेड, हाँ थोड़ा सा कलर बदल लो, अच्छा लगेगा, कभी कभी रंग बदलना चाहिए जिंदगी में। देखो इधर दो, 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 पाँच और पाँच है ना, एक दो तीन। देखो दो दो के दो जोड़े बने हैं, एक पांच का बना है, तो इनको निकाल लीजिए नीचे, इनका थोड़ा सा इच्छाएं ऊपर तक ही समेट दीजिए ऐसे, हाँ ये ऐसे, हाँ तो दो दो और पाँच, तो दो दूना चार पंचे बीस, तो आपका आ गया चार सौ का वर्गमूल कितना है ट्वेंटी। ये था आपका गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालने का एकदम बहुत बेसिक तरीका, जीरो लेवल वाला, है ना। ऐसे आप सारी संख्याओं में ट्राई करेंगे, कोई प्रकार की तकलीफ होती है तो मुझे बता देना। इसका आंसर जल्दी से कमेंट कर दो फटाफट, कितना आएगा, चलो बताओ जल्दी से कितना आएगा इसका आंसर, जल्दी बताओ भाई। बहुत अच्छा, very good very good Shweta Singh, बहुत अच्छा। अगले का आंसर दीप्ति, ठीक है, मोहित वेरी गुड। इसका क्या आएगा ट्वेंटी वन, इसका क्या आएगा ट्वेंटी फाइव। कमेंट भी देख लूँ ना आप, क्योंकि कमेंट के चक्कर में काफी हैरान रहता हूँ ना, तो मैं खाना नहीं हजम होता ना, कमेंट नहीं पढ़ा जाता तो, है ना। Very good very good very good. चलो बताओ, आ, इसका बताओ, इसका जल्दी बताओ कितना आएगा इसका वर्गमूल, जल्दी करो भाई साहब, कितना आएगा फटाफट बताओ। कमेंट नहीं करोगे तो जान लो गड़बड़ है, फिर गड़बड़ है रे बाबा, फिर कुछ नहीं हो सकता तुम्हारा। चलो जल्दी जल्दी बताए रहो, और हाँ सेशन को लाइक भी कर देना जल्दी से, चुप्पे से, हाँ ठीक है। इसका बता भाई साहब, सैतालीस इकसठ, वेरी गुड वेरी गुड बच्चा, very good very good very good बच्चा पार्टी, वेरी गुड। चलो ठीक है, अमित सिंह सही है आपका, सही है। तेईस जीरो चार, तेईस जीरो चार अड़तालीस, कितना आएगा अड़तालीस, ठीक है। सैतालीस इकसठ कितना आएगा उनहत्तर, ठीक है सही है। अगला बता बच्चा, सत्तावन छिहत्तर का बताओ, जल्दी करो। पिछली क्लास में याद कराया था तुम्हें, थोड़ी शर्म आनी चाहिए, अगर नहीं आ रहा तो थोड़ी सी आनी चाहिए, ज्यादा नहीं, ज्यादा शर्म आएगी तो शर्मीली हो जाओगी ना तुम लोग। चलो शर्मीली नहीं बनो, चलो आ गया, बहुत अच्छा। कितना आएगा सेवेंटी सिक्स। तो ये सब ना करना पड़े आपको, फटाक दे आंसर बताओ। जैसे ही कोई भी संख्या देख लो, जैसे मान लीजिए ये संख्या देख लिया, मान लीजिए अमित सिंह जी जी तुम्हारा कमेंट आ रहा है बेटा, तो लेकिन तुम आंसर दोगे तब ना। हम्म मान लो बयालीस पच्चीस मैंने लिखा, बयालीस पच्चीस। अब मुझे बताओ बयालीस पच्चीस का वर्गमूल बोलूं तो क्या आएगा बताओ। जैसे मैंने कहा कि दो तिहाई, तुम फट से बता दोगे, इतना बड़ा तुम्हारा ननका हुआ बच्चा बता देगा दो तिहाई छह। हाँ वैसे अगर मैं पूछूं बयालीस पच्चीस का वर्गमूल, कह दो पैंसठ, कि पैंसठ का स्क्वायर बयालीस पच्चीस होता है।
आ, आ, मोहित, हाँ कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है ठीक है, वेरी गुड। तो ये इतना रट जाना चाहिए दिमाग में। कैसे रटेगा? इसके लिए डेली लिखो, पहले वन से लेकर टेन तक लिखो, फिर टेन से फिफ्टीन तक लिखो, फिफ्टीन से ट्वेंटी तक लिखो, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव लिखो, ट्वेंटी फाइव से थर्टी तक लिखो, ऐसे डेली लिखो, दस दस बार लिखो, बीस बीस बार लिखो। एक कॉपी ले लो, एक रफ ले लो, सस्ता वाला, गंदा पेज वाला, बीस बीस बार लिखो, तीस तीस बार लिखो, बिना देखे लिखो। लिखने से चीजें याद हो जाएंगी, बैठ कर रटोगे तो रटने से याद नहीं होगा। हाँ चलो ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ लेकिन एक चीज और, अभी तो प्रसाद मिलना बाकी है, हाँ? ये तो होमवर्क है, ये सब तुम करके आना। जो सीरियस है पढ़ाई को लेकर के, एक दिसंबर से एनसीईआरटी 2024 बैच आ रहा है, भूलना नहीं, इग्नोर नहीं करना। अगर वास्तव में सीखना चाहते हो, ये नंबर दिया गया है, संपर्क करिए, हम आपकी बिल्कुल पर्सनली क्लास लेंगे, आपको स्पेशली पढ़ाएंगे, ठीक है। एक लाइन में आप समझ गए होंगे। ये एप्लीकेशन के अंदर पूरा कोर्स मिलेगा, यहाँ पर फ्री क्लास भी उपलब्ध है, आप चाहें तो इसे एनरोल कर सकते हैं। बाकी एक साल की फीस ओनली सिक्स डबल नाइन है, पूरे एक साल बारह महीने, भाई साहब बहुत होता है एक साल, एक साल बहुत होता है, समझ रहे हो कि नहीं? जिनकी अभी शादी हो रही है ना हाल ही में, एक साल में उनके तीन महीने का बच्चा हो जाएगा, तुम्हें अगर इतना मालूम हो तो, ठीक है। तो वो क्या बन जाएंगे, दो से तीन हो जाएंगे, और इतना दिन तक हम आपको ओनली सात सौ रुपये में पढ़ाएंगे। तो समझ गए ना एक साल की कीमत क्या होती है, एक साल बहुत बड़ा होता है।